Hi guys, welcome to Mister introdent YouTube channel. और आज इस वीडियो में हम लोग Fiscal policy, इसका जो बेसिक आइडिया होता है, बेसिक meaning इसका क्या है, इससे रिलेटेड कुछ डेफिनेशंस और मेन objectives क्या होते हैं किसी भी गवर्नमेंट जो भी Fiscal policy को फ्रेम कर रही है अपनी कंट्री के अकॉर्डिंग, तो क्या-क्या objectives किसी डेवलपिंग कंट्री में क्या objectives होते हैं, अंडर डेवलप्ड में क्या objectives होते हैं, इसको एक ब्रीफ हम लोग इंट्रोडक्शन इस वीडियो में देखेंगे। So let's start. सबसे पहले हम लोग meaning, meaning से स्टार्ट करेंगे, जो भी इसका बेसिक आइडिया होता है क्या कि the conscious policy of a government so as to achieve certain predetermined socio economic objectives with the help of public revenue, public expenditure and public debt. ठीक, सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि इसके जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, अगर Fiscal policy में हम लोग बात किसकी करते हैं, बात करते हैं हम लोग पब्लिक रिवेन्यू, यानी कि जो टैक्सेशन की मदद से हम लोग का जनरेट होता है रिवेन्यू जो पब्लिक से आता है, जो कि गवर्नमेंट को मिलता है। ठीक, पब्लिक एक्सपेंडिचर यानी वो पैसा जो कि सरकार डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स पे या फिर ये पब्लिक के ऊपर सरकार जो चीज़ें खर्चा करती है गवर्नमेंट किसी भी ये कंट्री की, वो क्या हो जाएगा, पब्लिक एक्सपेंडिचर पे आ जाएगा। और पब्लिक डेप्ट, डेप्थ का मतलब क्या है कि कई बार सरकार क्या है जो एक्सपेंडिचर करने के लिए कुछ लोगों से ही, अपनी ही पब्लिक से क्या करती है कि पैसे ले लेती है, तो उससे क्या होता है कि, अ, इसको हम लोग पब्लिक डेप्थ के अंडर कंसीडर करते हैं। ठीक, अब इसके बाद हम लोग देखेंगे कि इसके बेसिक एक जो कुछ डेफिनेशंस हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उनको भी हम लोग इसमें देखेंगे। मिसेस उर्सुला हिक्स की ये definition है कि fiscal policy is concern with the manner in which the different elements of public finance. अब एलिमेंट्स ऑफ पब्लिक फाइनेंस का यहाँ पे क्या सेंस होता है कि वही कंपोनेंट्स जो है पब्लिक रेवेन्यू यानी टैक्सेशन, पब्लिक एक्सपेंडिचर और पब्लिक डेप्ट। ठीक, यहीं पर और हम लोग इन्हीं एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं। ठीक, while still primarily concern with the carrying out their own duties may collectively be geared to forward the aim of economic policy. Mean जो economic policy किसी भी कंट्री की होगी वो, वो किस तरीके से काम करेगी, क्या-क्या objectives फुलफिल करने हैं, ये सब हम लोग किसकी मदद से तय करते हैं, हम लोग ये सब Fiscal policy की मदद से तय करते हैं। यही उर्सुला हिक्स की definition में बताया गया। इसके बाद भी कई ऑथर्स की, अ, इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं, जिसमें से आर्थर स्मिथ की भी इंपॉर्टेंट definition है। वो क्या कहते हैं कि fiscal policy refers to a policy under which government uses its expenditure and revenue programs to produce desirable effects on national income, production and employment. ठीक, यही जो इसके एलिमेंट्स है या कंपोनेंट्स है बेसिक, जो उनका एक्सपेंडिचर और रिवेन्यू है, ठीक, कितना कमाया कितना खर्चा किया, इसके बेसिस पे वो क्या करते हैं, डिज़ायरेबल इफेक्ट्स लाने की कोशिश, यानी मनचाहे इफेक्ट। डिज़ायरेबल इफेक्ट्स का क्या मतलब है, मनचाहे इफेक्ट्स। अब नेशनल इनकम पे कैसे इसका इफेक्ट होगा, कैसे प्रोडक्शन पे, कैसे एम्प्लॉयमेंट में। सपोज करते हैं हम लोग कि जो गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है, वो ज़्यादा एक्सपेंडिचर कर दे रही है। ठीक, वो ज़्यादा एक्सपेंडिचर कर रही है किसी एक पर्टिकुलर सेक्टर में, या मान लेते हैं ओवरऑल भी इकोनॉमिक एक्सपेंडिचर वो ज़्यादा कर रही है, एक्सपेंशनरी पॉलिसी मान लेते हैं कर रही है, और रिवेन्यू वो कम, अ, जनरेट कर पा रही है। तो उससे होगा क्या, नेशनल इनकम पे कैसे इनकम होगा, कि जब एक्सपेंडिचर सरकार बढ़ा देगी तो क्या होगी, लोगों की लोगों की इनकम बढ़ जाएगी। लोगों की इनकम बढ़ेगी तो वो लोग ज़्यादा डिमांड करेंगे, ठीक, ज़्यादा डिमांड करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, प्रोडक्शन को बढ़ाना पड़ेगा और प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी, ठीक, एम्प्लॉयमेंट को भी बढ़ाना पड़ेगा। अगर प्रोड्यूस आपको ज़्यादा करना है, डिमांड ज़्यादा हो रही है तो क्या हो जाएगी, एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगी। सिमिलरली क्या हो जाएगी कि जब बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही है, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन होने लगता है, जब बहुत ज़्यादा डिमांड हो रही है उतना ज़्यादा मीट नहीं कर पाती, सप्लाई उतनी नहीं हो पा रही है, तो इन्फ्लेशन होने लगता है, तो सरकार क्या करने लगती है, कम एक्सपेंडिचर करने लगती है, ठीक। ये सारी चीज़ें हम लोग ने पहले भी कवर की हैं, ठीक। सरकार क्या करने लगती है, आपकी गवर्नमेंट कम एक्सपेंडिचर करेगी तो क्या लोगों की परचेजिंग पावर क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी। परचेजिंग पावर रिड्यूस होंगी तो वो कम डिमांड करेंगे, कम डिमांड करेंगे तो प्रोडक्शन में भी कमी आने लगेगी और एम्प्लॉयमेंट हो सकता है एम्प्लॉयमेंट भी कम होने लगे, ठीक, होगा ही, एम्प्लॉयमेंट भी कम हो जाएगा, ठीक। ये बेसिक आइडिया है। अब fiscal policy is a means by which government adjust the expenditure and tax rate in order to monitor and influence the economy of nation. Basic tax rate और एक्सपेंडिचर से ही रिलेटेड है, कितना गवर्नमेंट एक्सपेंड कर रही है और कितना वो टैक्स के माध्यम से वो कितना ज़्यादा गेन कर रही है या फिर रेवेन्यू जनरेट करती है, ठीक। इसको बेसिकली देखिए, जो आपकी मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो तो कोई सेंट्रल बैंक जो भी होगा आपके कंट्री का वो डिसाइड करती है कैसी मॉनेटरी पॉलिसी होगी, कितना क्रेडिट होगा मार्केट में, कितना नहीं होगा, ठीक, अमाउंट ऑफ मनी क्या होगा, ठीक। बट जो Fiscal policy है ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे क्या होता है कि ये क्या क्या टैक्स रेट्स इम्प्लाई होंगे आपकी इकोनॉमी में, या किस तरीके से आपका प्रोडक्शन में कैसे इम्प्रूवमेंट हो सकता है, एम्प्लॉयमेंट कैसे जनरेट हो सकता है, ये सारी चीज़ों के लिए हमें क्या, हाँ, जो हमारी सेंट्रल बैंक जो हमारी वो कर रही है आपकी मॉनेटरी पॉलिसी, उसके साथ ही साथ वैसी ही एक सूटेबल हमें Fiscal policy भी अपनानी पड़ती है objectives को गेन करने के लिए। objectives क्या है वो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक। अब देखिए यहाँ पर हम लोग देख लेंगे कि using a mixture of monetary and fiscal policy government can control the economic phenomena, ठीक। Changes in level and composition of taxation and government spending can affect macroeconomic variables. अब क्या क्या इफेक्ट होते हैं टैक्सेशन, देखिए सबसे पहले तो इफेक्ट के लिए हमें पता होना चाहिए कंपोनेंट्स क्या थे। कंपोनेंट्स थे टैक्सेशन या पब्लिक रिवेन्यू, पब्लिक डेप्ट और पब्लिक एक्सपेंडिचर। तो यहीं पर हम लोग इसी से रिलेट करते हुए क्या देखेंगे कि मैक्रो इकोनॉमिक कौन कौन से वेरिएबल्स पे इसका इफेक्ट पड़ता है। एग्रीगेट डिमांड, सबसे पहले हम लोग देखेंगे एग्रीगेट डिमांड, ठीक। फिर से हम लोग सिमिलर एग्जांपल को रिपीट करेंगे। मान लेते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट ने बढ़ा दिया या टैक्स रेट कम कर दिया, ठीक। टैक्स रेट कम कर देना और पब्लिक एक्सपेंडिचर बढ़ा देना सेम ही बात हुई, ये एक तरीके से देखा जाए तो, ठीक। तो इससे क्या हो गई, लोगों की परचेजिंग पावर इंक्रीज़ हो गई। परचेजिंग पावर इंक्रीज़ हो गई तो एग्रीगेट डिमांड बढ़ी, एग्रीगेट डिमांड बढ़ी तो फिर से वही क्या, ज़्यादा प्रोडक्शन करना पड़ेगा, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी होगी, ठीक। अब देखेंगे हम लोग सेविंग्स एंड इन्वेस्टमेंट कैसे इफेक्ट करता है। कई बार क्या होता है कि अगर गवर्नमेंट कुछ ऐसी स्कीम्स लेकर आए या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जिससे वो सेविंग को इनकरेज करना चाहे, ठीक, कुछ ऐसी सेविंग स्कीम जैसे नेशनल सेविंग स्कीम में कुछ रिबेट्स दे रही हो गवर्नमेंट, तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा इनकरेज हो जाते हैं कि वो सेविंग करें और या कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर दे, अपने ये पैसे को अपने हाथ में ना रखे, ठीक। तो ये क्या हो जाता है, ये भी आपका किस तरीके से होता है, ये भी वो Fiscal policy में ही इंक्लूड करती है, ठीक। इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन, इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, टैक्स रेट्स आपको पता है कि आ, कई बार क्या होता है, ज़्यादातर कंट्रीज़ में कुछ ऐसा आ, एक लेवल ऑफ इनकम होता है जिस पर टैक्स नहीं लगाती है गवर्नमेंट, ठीक, या फिर उसको टैक्स स्लैब से हटाए रखती है, ठीक। तो उससे क्या होता है कि ये ज़्यादातर ज़्यादा टैक्स किस पे लगता है, जिनके पास ज़्यादा इनकम होती है, ठीक, तो उनसे जो इनकम है, जो कि सरकार उनकी इनकम को कम कर दे रही है, टैक्स लगा रही है, ठीक, उनसे इनकम को कम करके वो किसको दे रही है, अब जो सरकार है वो क्या कहेगी, कहीं ना कहीं तो एक्सपेंड करेगी ही, ठीक, किस पे कर रही है वो, जो वीकर सेक्शन या फिर इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन है उस पर स्पेंड कर रही है, तो उनके पास क्या अमाउंट ऑफ मनी किसी ना किसी फॉर्म में अमाउंट ऑफ मनी या तो बच जा रहा है या तो क्या हो जा रहा है उनके पास आ रहा है किसी ना किसी सब्सिडी से। तो इससे क्या हो जाएगा, जो एक अनइवन इनकम डिस्ट्रीब्यूशन है या फिर इनइक्वालिटी है जो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन में, वो धीरे धीरे थोड़ी सी कम हो जाती है, ठीक। एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज में भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपका Fiscal policy, ठीक। अब हम लोग देखेंगे types ऑफ Fiscal policy क्या होंगी, ठीक। तीन तरीके का हम लोग ने डिवीजन किया है, fiscal neutral policy, expansionary fiscal policy और कॉन्ट्रैक्शनरी Fiscal policy. नाम से ही पता चल रहा है फिस्कल न्यूट्रल यानी जितना गवर्नमेंट स्पेंड कर रही है, जितना गवर्नमेंट अर्न कर रही है उतना ही ज़्यादा क्या कर दे रही है, स्पेंड कर दे रही है, ठीक। अर्न कैसे कर रही है, थ्रू टैक्सेशन, ठीक। यहाँ पर क्या है, गवर्नमेंट टैक्सेशन तो ट्वेंटी परसेंट का लगा रही है लेकिन स्पेंड एट्टी परसेंट कर रही है, यानी एक्सपेंशनरी पॉलिसी है, यानी वो ज़्यादा से ज़्यादा जो पैसा है, अमाउंट ऑफ मनी है, वो पब्लिक को दे रही है, ठीक, पब्लिक के ऊपर स्पेंड कर रही है, ठीक। और कॉन्ट्रैक्शनरी यानी जो पब्लिक के पास ऑलरेडी पैसा है उसको भी कॉन्ट्रैक्ट कर रही है गवर्नमेंट, यानी उसको भी क्या लेने की कोशिश कर रही है। तो इसमें गवर्नमेंट स्पेंड कम करती है और क्या करती है, टैक्सेशन ज़्यादा कर देती है, ठीक। ये क्या होता है, ये जब अमाउंट ऑफ मनी आपका जो मार्केट में है, जो सर्कुलेशन है वो ज़्यादा होता है। ये इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन की जो सिचुएशन होती है बिजनेस साइकिल में, उसमें हम लोग ने पढ़ा है कि कब एक्सपेंशनरी पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना चाहिए और कब कॉन्ट्रैक्शनरी पॉलिसी। ठीक, एक्सपेंशनरी कब, जैसे जब डिप्रेशन की सिचुएशन चल रही है, लोगों के पास ज़्यादा पैसा नहीं है, लोग नहीं इन्वेस्ट करना चाहते, तो क्या गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा स्पेंड करती है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करे, ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड करे। ठीक, टैक्सेस वो और छूट देती चली जाती है, टैक्सेशन कम करती चली जाती है ताकि थोड़ा सा बिजनेस बढ़े, इकोनॉमिक एक्टिविटी इंक्रीज हो। लेकिन यही चीज़ जब इन्फ्लेशन चल रही होती है तो गवर्नमेंट थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करने की, क्यों? क्योंकि लोगों के पास ऑलरेडी काफ़ी पैसा है, तो गवर्नमेंट क्या टैक्सेस को इंक्रीज़ कर देती है ताकि पैसा जो है वो गवर्नमेंट के पास आ जाए। ठीक, लोगों से क्या हो जाए, लोगों की परचेजिंग पावर कम हो जाए और पैसा किसके पास आ जाए, पीपल से पैसा गवर्नमेंट के पास आ जाए। पीपल से पैसा कहाँ ट्रांसफ़र हो जाए, गवर्नमेंट के पास ट्रांसफ़र हो जाए ड्यूरिंग इन्फ्लेशन, तो वो क्या हो जाएगी, expansionary policy, sorry contractionary policy हो जाएगी। ठीक, पॉलिसी के बेसिस पे हम लोग ने तीन तरीके की Fiscal policies को देख लिया। ठीक, अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि हम लोग का इस वीडियो का मेन टॉपिक है, that is objectives of fiscal policy. Fiscal policy के objectives क्या है? सबसे पहले क्या है, to secure adjustment and allocation of resources, यानी रिसोर्स एलोकेशन जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये जितनी भी आ, कोई भी रिसोर्सेज ईडल ना रहे, है, आपकी आइडल रिसोर्सेज जो होंगी उससे उसको ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंट करना या रिसोर्सेज जो है उनका सही जगह पर और इम्प्लीमेंटेशन होना या फिर उनका सही जगह पर एलोकेशन होना, ये सब क्या है, Fiscal policy का ही मेन रोल है। ठीक, जो भी आपका चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स हो, चाहे वो आपका रॉ मटेरियल से रिलेटेड रिसोर्स हो, चाहे वो कोई सर्विस से रिलेटेड रिसोर्स हो, ठीक, ओवरऑल क्या है कि उनका जो एडजस्टमेंट है, एडजस्टमेंट किस चीज़ का, उनके एलोकेशन का, ठीक, एक उनका जो एलोकेशन है वो प्रॉपर होना चाहिए। ठीक, और वो हम लोग किस आ, किसके मदद से करते हैं, उसको हम लोग Fiscal policy की मदद से देखते हैं। फिर redistribution of income and wealth, अभी हमने डिस्कस किया था कि रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है कि ज़्यादा टैक्स, जो टैक्सेशन है वो बेसिकली क्या, जो हायर इनकम ग्रुप्स हैं उनके ऊपर टैक्स ज़्यादा होता है, ठीक, और जो लोअर इनकम ग्रुप्स हैं उनके ऊपर टैक्स कम होता है। तो इससे क्या हो जाता है, इनकम और वेल्थ में थोड़ा सा इनइक्वालिटी को कम करने की ये कोशिश होती है Fiscal policy में। स्टेबलाइज द economy, ठीक, स्टेबलाइज द economy यानी ये इकोनॉमिक एक्टिविटी सही से चल रही हो। स्टेबलाइजेशन कब होगा इकोनॉमी में, यानी जब एम्प्लॉयमेंट भी प्रॉपर हो, सारी रिसोर्सेज जितनी रिसोर्सेज है उनका फुल एम्प्लॉयमेंट ऑफ रिसोर्सेज हो, ठीक, एक सारा जितना डिमांड हो रहा है उतनी सप्लाई भी हो जा रही है, तो ये सारी चीज़ें करने के लिए हम लोग Fiscal policy में मॉडिफिकेशंस करते रहते हैं। ये ऑब्जेक्टिव है, ठीक, ज़रूरी नहीं कि ये सारी चीज़ें अटेन ही हो रही हो, ठीक, Fiscal policy की मदद से ऐसा नहीं कि इकोनॉमी स्टेबलाइज हो ही जा रही है, इनकम और वेल्थ हेल्थ लोगों का जो डिस्ट्रीब्यूशन है या रीडिस्ट्रीब्यूशन की हम लोग जब बात करते हैं कि ही आ, किसी एक सेक्टर से किसी एक दूसरे सेक्टर में या किसी एक पर्सन से किसी एक इनकम ग्रुप से जो रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाए दूसरे इनकम ग्रुप्स में, तो ऐसा इसका ऑब्जेक्टिव है। ज़रूरी नहीं कि इसको अटेन करे, लेकिन जो Fiscal policy फ्रेम की जाती है वो बेसिकली इस आइडिया से ही की जाती है कि ये सारी चीज़ें objectives को अटेन कर सके। इकोनॉमिक डेवलपमेंट को एक्सेलरेट करना, यानी ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ हो गई, या फिर आपका जिस भी लेवल पे अगर आपकी एग्रेरियन इकोनॉमी है तो उसमें कैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, या इंडस्ट्रियल अगर आपकी इकोनॉमी है, या फ्यूल सेक्टर से रिलेटेड इकोनॉमी के, जहाँ पे भी आपकी जैसी भी इकोनॉमी आपकी कंट्री की, उसको कैसे और ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेलरेट किया जाए। ठीक, कैपिटल फॉर्मेशन एंड ग्रोथ, यानी ज़्यादा से ज़्यादा नेशनल इनकम का इंक्रीज़ होना। ठीक, कैपिटल फॉर्मेशन से क्या मतलब है, नेशनल इनकम और ग्रोथ जो है आपकी एक बैलेंस्ड ग्रोथ होनी चाहिए। ये सारी objectives होते हैं Fiscal policy के, और इन्वेस्टमेंट को भी इंकरेज करना, ये भी Fiscal policy का ऑब्जेक्टिव होता है। सो, आज हम लोग ने इस वीडियो में यही सारी चीज़ें कवर की हैं, जो भी बेसिक इसके डेफिनेशंस हैं, meaning है और types ऑफ Fiscal policy भी हमने कवर कर ली है। So this is it for today guys, thank you for watching. And अगर आपको इसके रिटन नोट्स चाहिए तो आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर अगर आपको इसका इंटरनेट है या सेम प्रेजेंटेशन वाली जो फाइल है वो आपको कहाँ पर मिल जाएगी, वो आपको मेरे ब्लॉग में मिल जाएगी। ब्लॉग की भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you.